हेलो बच्चों, कैसे हैं आप लोग? आई होप कि आप लोग अच्छे होंगे और आप सबकी पढ़ाई भी अच्छी चल रही होगी। तो आज की वीडियो में हम लोग करने वाले हैं प्रश्नावली 10.3 class 7th की मैथ की बुक का, ठीक है। इसके फर्स्ट क्वेश्चन से लेकर फोर फाइव सिक्स यानी कि छठे क्वेश्चन तक वन टू सिक्स मैंने पिछली वीडियोस में आप लोग को समझा दिया है। आज हम लोग करने वाले हैं seven eight nine ten. Seventh number question में क्या कहता है, एक रेडियो को आठ सौ अस्सी रुपये में बेचने से दस प्रतिशत लाभ होता है। तो बताइए कि यदि उसे सात सौ साठ रुपये में बेचा जाए तो बेचने वाला कितने प्रतिशत के लाभ या हानि में रहेगा। ठीक है, इस इसका मतलब क्या हो गया कि ये जो है ना आपका क्या है, विक्रय मूल्य है, क्योंकि इतने रुपए में बेचा जाता है तो ये आपका विक्रय मूल्य हो गया, ये आपका लाभ हो गया, लाभ का प्रतिशत हो गया, ये लाभ प्रतिशत ही हो गया। ठीक है, तो आपको विक्रय मूल्य और लाभ प्रतिशत पता हो गया। अब इसके बाद कहता है कि अगर उसे इतना में बेचा जाए, ये तो हो गया आपका एक केस कि इतना में बेचा तो इतना प्रतिशत लाभ हुआ। अब ये दूसरा केस है कि अगर इतना में बेचा जाए तो कितना लाभ या हानि प्रतिशत में निकालना है आपको। ठीक है, बात समझ में आ गई। तो यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे, ये विक्रय मूल्य है, ये आपका लाभ प्रतिशत है, तो इस दोनों की मदद से हम क्रय मूल्य निकालेंगे रेडियो का। और जब क्रय मूल्य पता चल जाएगा तो यहाँ पर हमें पता, विक्रय मूल्य पहले से मालूम है, तो क्रय मूल्य और विक्रय मूल्य दिया हुआ है तो हमें लाभ या हानि पता चल जाएगा और उसके बाद हम लोग परसेंटेज निकाल लेंगे। ठीक है, तो सबसे पहले यहाँ पर आप लिख लीजिएगा आपका विक्रय मूल्य या फिर जो भी डाटा आपको दिया गया है। देखो बच्चों, यहाँ पर मैंने लिख लिया है। अब आपको करना क्या है, यहाँ पर मैंने पिछली वीडियो में आपको मैंने चार फार्मूला बताया था, इस फार्मूले को आपको याद रखना है और आपको याद होगा ही। देखो विक्रय मूल्य लाभ प्रतिशत दिया हुआ है, विक्रय मूल्य दिया हुआ है, लाभ प्रतिशत दिया हुआ है, और आपको निकालना क्या है, तो रेडियो का क्रय मूल्य निकालना है ना, क्रय मूल्य। तो जब रेडियो का क्रय मूल्य निकालना हो, विक्रय मूल्य और लाभ प्रतिशत दिया हो, तो आपको कौन सा फार्मूला लगाना है। देखो आपको क्या निकालना है, क्रय मूल्य। तो क्रय मूल्य वाला फार्मूला में आपको क्या देखना है, लाभ प्रतिशत या हानि प्रतिशत के टाइम आपको लगाना है, और जब लाभ प्रतिशत दिया हो तो ये वाला फार्मूला लगाना है। ठीक है, तो इस फार्मूले का यूज़ करना है आपको। क्या दिखा है यहाँ पर, सौ बाई सौ प्लस लाभ प्रतिशत और इसको गुना करना है विक्रय मूल्य से, तो आपको निकल के आ जाएगा क्रय मूल्य। तो सौ बटा सौ प्लस लाभ प्रतिशत मतलब दस आपको रखना है, इंटू विक्रय मूल्य आपको आठ सौ अस्सी रखना है। देखो सौ बटा एक सौ में दस जोड़ेंगे तो एक सौ दस हो जाएगा, इंटू आठ सौ अस्सी, ज़ीरो से ज़ीरो कैंसिल हो जाएगा, ग्यारह से ग्यारह अट्ठे अट्ठासी कटेगा, और आठ को सौ से गुना करेंगे तो आठ सौ रुपया, यानी कि क्रय मूल्य कितना हो गया, आठ सौ रुपया, मतलब आठ सौ में ख़रीदा गया सामान। ठीक है, अब बात आती है कि अगर उसे सात सौ साठ रुपये में बेचा जाए। अब देखो यदि, अब यहाँ पर क्या कह रहा है बच्चों कि अगर उसका विक्रय मूल्य सात सौ साठ रुपया हो, सात सौ साठ रुपया हो तो क्या हो जाएगा, क्रय मूल्य उसका आठ सौ आठ सौ रुपया है और बेच रहा है सात सौ साठ रुपये, तो क्या होगा, तो क्या होगा, हानि होगी। हानि कितनी होगी, तो ये निकालेंगे, सॉरी विक्रय मूल्य, हम्म, क्रय मूल्य में से विक्रय मूल्य माइनस करेंगे, ठीक है। तो क्रय मूल्य आपका हो जाएगा 800 और इसमें से आपको माइनस कर देना है 760 रुपया, तो ये निकल के आ जाएगा 40 रुपया, ठीक है। 40 रुपया आ गया, बात समझ में आ गई। कोई दिक्कत हो आप मुझे कमेंट में फ़ौरन बता दिया कीजिए, ठीक है, ताकि उसका मैं आपको रिप्लाई दे दूं और आपका डाउट ख़त्म हो जाए। तो यहाँ पर देखिए 40 रुपया हो गया इसका हानि। अब हानि का प्रतिशत निकालना है, हानि प्रतिशत इज इक्वल टू होता है फॉर्मूला हानि बट्टा क्रय मूल्य गुने एक सौ, ठीक है ना। तो यहाँ पर आपको चालीस रुपया हानि है, क्रय मूल्य आपका है आठ सौ रुपया और इंटू कर देना है सौ से, दो ज़ीरो से दो ज़ीरो कैंसिल हो जाएगा और आठ पंचे चालीस, यानी कि बच्चे आपका आंसर कितना आ गया पाँच प्रतिशत, ठीक है। तो सातवां क्वेश्चन आपका हल हो चुका है। अब उसके बाद आठवां क्वेश्चन है, एक कुर्सी बीस प्रतिशत हानि पर दो सौ चालीस रुपये में बिकती है। बच्चों यहाँ पर हानि प्रतिशत दिया और विक्रय मूल्य दिया, ठीक है। कहता है यदि विक्रय मूल्य इतना प्रतिशत बढ़ जाए तो बताइए कि कितने प्रतिशत की हानि होगी। विक्रय मूल्य को बढ़ा दिया है दस परसेंट, ठीक है, आपको घबराना नहीं है। विक्रय मूल्य जो दिया गया है ना उसमें आपको दस परसेंट का इंक्रीमेंट यानी कि बढ़ोतरी कर देना है, ठीक है। आपका ये पिछले वाला ही समझिए क्वेश्चन है, बस थोड़ा सा आपको परसेंटेज का इस्तेमाल इसमें करना पड़ गया है, ठीक है। तो चलो देखो आठवां क्वेश्चन क्या कहता है। यहाँ पर आपको विक्रय मूल्य और हानि का प्रतिशत दिया गया है, ठीक है। आपको पहले निकालना है क्रय मूल्य, तो आपको मैंने जो फार्मूला बताया आप उसमें देखिए, तो क्रय मूल्य का जो फार्मूला है ना, पहले आपको क्रय मूल्य का फार्मूला लिख लेना है। यहाँ पर क्रय मूल्य का कौन सा फार्मूला लिखिएगा, जहाँ पे विक्रय मूल्य और हानि का वाला जो होगा वो वाला फार्मूला लिखिएगा, ठीक है, क्योंकि आपको हानि प्रतिशत दिया हुआ है। क्या हो जाएगा, सौ बटा सौ माइनस हानि प्रतिशत गुने विक्रय मूल्य, ठीक है ना। अब इसके बाद क्या होगा, सौ बटा सौ माइनस हानि प्रतिशत कितना है बीस गुने विक्रय मूल्य कितना है दो सौ चालीस, कितना हो जाएगा सौ बटा सौ में से बीस जाएगा तो अस्सी गुने दो सौ चालीस, आठ का ज़ीरो जो यहाँ पर है ये वाला ज़ीरो कैंसिल, आठ का है आठ, आठ त्रिक चौबीस, तो ये कितना हो गया तीन सौ रुपया, ठीक है। यानी कि क्रय मूल्य आपको तीन सौ रुपया पता चल गया है, ठीक है। अब कहता है कि भाई विक्रय मूल्य अगर दस परसेंट बढ़ जाए तो देखो यदि यहाँ पर लिखेंगे विक्रय मूल्य कितना हो, तो पहले वाले विक्रय मूल्य का, यानी कि जो विक्रय मूल्य 240 रुपया था ना, इसमें आपको बढ़ा देना है कितना, 240 का 10%, ठीक है। तो कितना हो जाएगा, 240 प्लस 240 गुने 10 बट्टा 100, तो एक ज़ीरो से ये ज़ीरो कैंसिल, ये ज़ीरो से ये ज़ीरो कैंसिल, तो ये हो जाएगा 240 प्लस 24, कितना हो जाएगा, दो सौ चौंसठ रुपया। तो फिर से आपको विक्रय मूल्य पता चल गया। तो यदि विक्रय मूल्य इतना हो और क्रय मूल्य तीन सौ रुपया हो तो क्या होगा भाई, यहाँ पे तो हानि होगी, है ना, क्या होगी, हानि होगी, ठीक है ना। तो हानि क्या हो जाएगा, तीन सौ, यानी कि विक्रय मूल्य आपका जो है कितना है, दो सौ चौंसठ, ये माइनस कर दीजिए क्रय मूल्य में से, तो कितना हो जाएगा, दस में से चार गया छः, नौ में से छः गया तीन, यानी कि आपका छत्तीस रुपये की हानि हो गई। अब हानि प्रतिशत निकालो, तो हानि प्रतिशत बराबर हो जाएगा छत्तीस बट्टा, मैं फार्मूला नहीं लिख रहा हूँ, ठीक है, हानि प्रतिशत का फार्मूला क्या होगा, हानि बटा क्रय मूल्य गुने सौ, तो हानि बटा क्रय मूल्य कितना हो जाएगा, तो तीन सौ गुने एक सौ, ठीक है ना। तो दो ज़ीरो से दो ज़ीरो कैंसिल, तीन इकाई तीन, बारह तिया छत्तीस, यानी कि बारह प्रतिशत आपका आंसर हो गया। आई होप कि आपको बहुत अच्छे समझ में आ गया होगा, ठीक है। मैं एक बार थ्रूली आपको समझा भी देता हूँ, ठीक है। फिर से विक्रय मूल्य आपको 240 दिया हुआ था, हानि प्रतिशत दिया हुआ था, आपको निकालना था क्रय मूल्य, क्रय मूल्य निकाल लिया इस फॉर्मूले से। अब उसके बाद विक्रय मूल्य कितना है, तो विक्रय मूल्य कहता है नया विक्रय मूल्य, जो पहले वाला विक्रय मूल्य है उसका 10% बढ़ा देना है। तो हमने क्या किया, 240 पहले वाला विक्रय मूल्य और उसमें हमने उसका 10% बढ़ा दिया, तो ये टोटल आपका हो गया दो सौ चौंसठ रुपया। अब दो सौ चौंसठ रुपया है तो ये कम हो गया, इसलिए हानि होगी, हानि बराबर हो जाएगा तीन सौ माइनस दो सौ चौंसठ यानी कि छत्तीस रुपया हो गया, और हानि प्रतिशत हमने निकाल दिया यहाँ पर बारह परसेंट हो चुका है, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ पर देखो नौवां क्वेश्चन क्या है, एक व्यापारी ने एक रुपए के पाँच की दर से एक हज़ार नींबू खरीद कर एक रुपए के चार की दर से बेच दिया, तो उसका लाभ प्रतिशत ज्ञात कीजिए। अलग अलग तरीके से इस क्वेश्चन को आप हल कर सकते हो। देखो एक रुपए के पाँच की दर से एक हज़ार नींबू खरीदा और एक रुपए के चार की दर से बेच दिया, टोटल नींबू कितना है, एक हज़ार। कैसे खरीद रहा है, रेट कितना है, तो एक रुपये में पाँच, एक रुपये में पाँच, तो टोटल कितना है, एक हज़ार नींबू है। तो टोटल नींबू कितने का आएगा, एक रुपये में पाँच, तो पाँच से डिवाइड कर दो तो हो जाएगा दो सौ रुपया। दो सौ रुपया इसका क्या हो जाएगा, क्रय मूल्य हो जाएगा। और चार की दर से बेच दिया, यानी कि एक रुपये के चार, एक रुपये के चार का मतलब चार से आप भाग लगा दीजिए तो टोटल हो गया ढाई सौ, यानी कि ढाई सौ में बेच दिया। तो ये तो बहुत मुँह से ही बनने वाला सवाल है, ठीक है। चलिए ये मैं आपको बता देता हूँ। देखो चूंकि पाँच नींबू का खरीद मूल्य जो है क्रय मूल्य वो एक रुपया है ना, दर ये है, तो एक नींबू का कितना हो जाएगा क्रय मूल्य यानी कि खरीद मूल्य वो हो जाएगा वन बट्टा फाइव रुपया, ठीक है। तो यहाँ पर टोटल कितना नींबू खरीदा जा रहा है, एक हज़ार, और उसका क्रय मूल्य निकालना होगा, खरीद मूल्य तो कितना होगा, वन बट्टा फाइव इंटू वन थाउजेंड, पाँच से काट दोगे पाँच दूनी दस, दो सौ, यानी कि दो सौ रुपये का उसने ख़रीदा। तो ये क्या हो जाएगा, आप यहाँ पर लिख सकते हो कि एक हज़ार नींबू एक हज़ार नींबू का क्रय मूल्य कितना हो गया, क्रय मूल्य बराबर हो गया दो सौ रुपया, ठीक है। सेम प्रोसेस से आप इसका विक्रय मूल्य निकाल लोगे। तो वहाँ पर क्या है, चार नींबू का, चार नींबू का जो विक्रय मूल्य है का विक्रय मूल्य बराबर है आपका कितना, एक रुपया, ठीक है। तो एक नींबू का विक्रय मूल्य कितना हो जाएगा, एक बट्टा चार रुपया। तो एक हज़ार नींबू का कितना हो जाएगा, एक हज़ार नींबू का हो जाएगा वन बट्टा फोर इंटू वन थाउजेंड। तो चार से कट जाएगा, चार एक चार, चार दूनी आठ, चार पंचे बीस, ढाई सौ हो जाएगा, यानी कि ढाई सौ रुपया हो गया। तो आपको जो एक हज़ार नींबू, एक हज़ार नींबू का विक्रय मूल्य आपको पता चल गया, वो कितना है, ढाई सौ रुपया। तो देखो क्रय मूल्य ये है, विक्रय मूल्य ये है, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, विक्रय मूल्य बड़ा है तो लाभ हो जाएगा, ठीक है। तो लाभ बराबर क्या हो जाएगा, ढाई सौ माइनस दो सौ रुपया, ठीक है। तो ये कितना हो जाएगा आपका, पचास रुपया, ठीक है, हो गया पचास रुपया। इसलिए आपको क्या निकालना है, प्रतिशत निकालना है। तो लाभ प्रतिशत बराबर हो जाएगा लाभ बट्टा क्रय मूल्य गुने एक सौ, तो क्या बन जाएगा, पचास बट्टा क्रय मूल्य आपका हो गया दो सौ गुने एक सौ, ठीक है। क्रय मूल्य कितना है, दो सौ रुपया, ठीक है, और लाभ इसको कितना हो रहा है, पचास रुपये का, ठीक है ना। तो यहाँ से दो ज़ीरो से दो ज़ीरो कट जाएगा और इसे काटेंगे तो पच्चीस आ जाएगा, यानी कि पच्चीस परसेंट का लाभ हुआ, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए बच्चों। अगला क्वेश्चन है, एक दुकानदार ने दो साइकिलें ग्यारह सौ रुपये प्रति साइकिल के हिसाब से बेची, एक पर उसे दस परसेंट का लाभ, दूसरे पर उसे बीस परसेंट की हानि हुई। बताइए उसे लाभ हुआ कि नहीं, लाभ हुआ कि नहीं, और लाभ या हानि प्रतिशत में ज्ञात कीजिए। देखो ग्यारह सौ रुपये में एक साइकिल बेचता है, ठीक है, दो साइकिल उसके पास है, एक को पहली को भी ग्यारह सौ में, दूसरी को भी ग्यारह सौ में बेच रहा है, बट एक पर उसको दस परसेंट का लाभ, दूसरे पर बीस परसेंट की हानि होती है। तो कहता है कि ये बताइए उसे लाभ हुआ कि नहीं, और अगर लाभ है या हानि है तो उसका प्रतिशत ज्ञात कीजिए, ठीक है। तो ग्यारह सौ रुपये क्या है, विक्रय मूल्य हो गया, यहाँ लाभ प्रतिशत दिया हुआ है तो क्रय मूल्य निकाल लीजिएगा। फिर आपको यहाँ विक्रय मूल्य पता है और हानि प्रतिशत दिया हुआ है, फिर आपको क्रय मूल्य निकालना है और दोनों क्रय मूल्य को जोड़ दीजिएगा, दोनों विक्रय मूल्य को जोड़ दीजिएगा, आपको पता चल जाएगा टोटल लाभ हुआ कि नहीं हुआ, हानि हुआ कि क्या हुआ, ठीक है। देखो यहाँ पर पहली साइकिल का विक्रय मूल्य आपको ग्यारह सौ है, दोनों साइकिल का ग्यारह सौ है, तो हमने लिखा है यहाँ पर पहली साइकिल का विक्रय मूल्य ग्यारह सौ, लाभ प्रतिशत दस परसेंट है, तो क्रय मूल्य बराबर हो जाएगा। फिर से आपको वही फार्मूला यूज़ करना है जिसमें आपको विक्रय मूल्य दिया हो, लाभ प्रतिशत दिया हो। क्रय मूल्य का फार्मूला क्या होगा, सौ बटा सौ प्लस लाभ, सौ प्लस लाभ प्रतिशत कितना है दस, इंटू विक्रय मूल्य कितना है यहाँ पर ग्यारह सौ, तो कितना हो जाएगा बच्चों सौ प्लस एक सौ दस गुने ग्यारह सौ, ये ज़ीरो से ये ज़ीरो कैंसिल हो जाएगा, ग्यारह दाएँ के एक सौ दस हो जाएगा। गुना करोगे तो दस को सौ से तो एक हज़ार होगा, है ना, सौ को दस से गुना करने पर एक हज़ार आता है, ठीक है। अब यहाँ पहली साइकिल का विक्रय मूल्य लिखे थे, अब आपको लिखना है दूसरी साइकिल का विक्रय मूल्य क्या हो जाएगा, तो साइकिल का विक्रय मूल्य जो दूसरे सेम है दोनों में, तो इसका भी आपको ग्यारह सौ रुपया होगा। यहाँ पर आपको कहता है कि हानि हुई है, इसको कितनी हुई है हानि, तो बीस परसेंट की हानि हुई है, तो आपको क्रय मूल्य निकालना है इसका। तो क्रय मूल्य बराबर क्या होगा, हानि के केस में जब विक्रय मूल्य दिया हो हानि दिया हो तो सौ बटा सौ माइनस हानि, सौ माइनस बीस गुने सौ, तो ये बन जाएगा सौ बटा अस्सी गुने सौ। तो ये ज़ीरो से ये ज़ीरो कैंसिल, दो से दो चौके आठ और पच्चीस चौका सौ, दो से कट जाएगा पच्चीस, पाँच दूनी दस, तो पच्चीस पंचे हो जाएगा एक सौ पच्चीस, ठीक है। यहाँ पर देखिए क्या है आपका मसला, क्या हो गया कि ज़ीरो से ज़ीरो कैंसिल हो गया, दो चौके आठ, पच्चीस चौका सौ हो गया, और दो पंचे दस, तो पच्चीस पंचे कितना हो रहा है, दो चौके आठ, पच्चीस चौका सौ कट गया, और दो से यहाँ पर पचपन दूनी एक सौ दस कट गया, ठीक है। तो दोनों गुना करोगे तो तेरह सौ पचहत्तर रुपया आ गया, ठीक है। तो यानी कि जो क्रय मूल्य है तेरह सौ पचहत्तर रुपया, पहली साइकिल को तेरह सौ पचहत्तर में ख़रीदा उसने, ठीक है। तो यहाँ पर कुल क्रय मूल्य कितना हो जाएगा, कुल क्रय मूल्य बराबर हो जाएगा, क्रय मूल्य बराबर हो जाएगा तेरह सौ पचहत्तर रुपये, पहला कितना है एक हज़ार रुपये में ख़रीदा था, ठीक है, और दूसरा कितना है तेरह सौ पचहत्तर रुपये में ख़रीदा, तो ये हो जाएगा तेईस सौ पचहत्तर रुपया, ठीक है। तो तेईस सौ पचहत्तर रुपये में, और कुल विक्रय मूल्य कितना है, कुल विक्रय मूल्य कितना हो जाएगा, तो ये ग्यारह सौ में बेच रहा है पहली को, दूसरे को भी ग्यारह सौ में बेच रहा है, तो ये हो जाएगा बाईस सौ रुपया। देखो बेच खरीद रहा है तेईस सौ में और तेईस सौ पचहत्तर में और बेच रहा है बाईस सौ रुपये में, तो क्या हो जाएगा, यहाँ पे तो हानि हो रही है। हानि कितनी हो रही है, तो तेईस सौ पचहत्तर में से दो हज़ार बाई दो सौ घटा दो तो कितना हो जाएगा, तीन में से दो गया एक सौ पचहत्तर रुपया हो गया। एक सौ पचहत्तर रुपये का परसेंटेज निकाल दो तो हानि प्रतिशत बराबर हो जाएगा एक सौ पचहत्तर बट्टा जो इसका क्रय मूल्य है टोटल तेईस सौ पचहत्तर यहाँ पे लिखो गुने सौ कर दो। अब इसको काटोगे और आपका आंसर आ जाएगा। देखो यहाँ पे काटोगे पाँच से तो चार पंचे बीस आएगा, सात पंचे पैंतीस, पाँच पच्चीस, चार सौ पचहत्तर हो गया, ये बीस बार कट जाएगा। फिर पाँच से कटेगा तो नौ पंचे पैंतालीस और पाँच पच्चीस, और यहाँ पे आ जाएगा आपका चार पंचे बीस, उन्नीस से कटेगा नहीं पाँच से कटेगा, उन्नीस पंचे एक सौ उन्नीस पंचे पंचानवे और पाँच से कटेगा तीन पंचे पंद्रह और दो बचेगा दो पाँच पच्चीस पैंतीस हो जाएगा, ठीक है। तो पैंतीस चौका कितना होता है, पैंतीस चौका होता है एक सौ चालीस, ठीक है, पैंतीस चौका आपका एक सौ चालीस होगा, ठीक है। तो यहाँ पर लिखो एक सौ, यहाँ पर हम कर देते हैं आपका, ठीक है, तो जगह यहाँ पर कम पड़ गया, ठीक है। तो ये आप यहाँ से लिख लीजिएगा एक सौ चालीस बटा एक सौ चालीस बटा हो गया उन्नीस, ठीक है, ये आपका हो गया परसेंटेज। तो इसको परसेंटेज में मिक्स में चेंज कर दो, उन्नीस सत्ते एक सौ तैंतीस होता है, ठीक है, और बचता है आपका सात, यानी कि सात पूर्णांक सात बट्टा उन्नीस प्रतिशत, ये आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो आपका जो एक्सरसाइज था वो एंड हो चुका है तेरह दस पॉइंट तीन। अब आपका जो है अगला दस पॉइंट चार है जो कि मिश्र धन और मूलधन पे आधारित है। तो 10.4 जो है ना प्रश्नावली 10.4, इसको हम लोग करेंगे अगली वीडियो में, ठीक है। आई होप कि आपको ये वीडियो समझ में आ गई होगी। अगर कहीं पे दिक्कत होगी आप मुझे इंस्टाग्राम पर डीएम करके पूछ सकते हैं, कमेंट ज़रूर कीजिएगा अगर आपको कोई दिक्कत होती है तो। आपको अगर अच्छी लगती है तो भी कमेंट कीजिए, और सभी बच्चों से जो भी आपके फ्रेंड है आप उसको इन ये वीडियो की लिंक शेयर कर दीजिए, ठीक है। मिलता हूँ फिर आपसे अगली वीडियो में, तब तक आप सब अपना अपना ध्यान रखिए। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया।